हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। बहुत सारी पिक भेजी हैं आपने इसी एक design की, तो चलिए बनाते हैं इसे।
ये देखिए, यहाँ पर मैंने design बनाया है, बहुत ही सुंदर, बहुत प्यारा design बनकर आया है ये वाला, इस तरह से। इस design को बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सिक्स के मल्टीपल से, आपने छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाना है। दो फंदे आपने एक्स्ट्रा डाल लेने हैं, पैटर्न अच्छे से सेट हो जाएगा। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा, बहुत ही लाजवाब आपका design बनकर आएगा। यहाँ पर सिलाई में मैंने छब्बीस फंदे डाले हुए हैं, ट्वेंटी सिक्स फंदे, ठीक है। सिक्स सिक्स के मल्टीपल से ट्वेंटी फोर हो गए, दो फंदे एक्स्ट्रा। इस design को आप ladies के किसी भी cardigan में, jacket में, ब्लाउज में, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, gents के sweater में भी ये design बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर लगेगा बनकर। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आपने ये समझ लेना है कि नीचे यहाँ पर मैंने ये बॉर्डर डाला हुआ है, यहाँ से आपको design की फर्स्ट रो बनाकर दिखाऊंगी, ठीक है। फर्स्ट रो सीधी तरफ से ही आएगी design की। पहले फंदे को हमने उतार देना है, पहला फंदा उतारेंगे। अब दो फंदे सीधे बना लेंगे, एक, दो, ठीक है। दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब इस फंदे पर दो बार धागा लपेटेंगे ऐसे सिलाई पर और इस फंदे को सीधा बना लेंगे। फिर से इस फंदे को दो बार धागा लपेटते हुए इस तरह से सीधा बना लेंगे। अब ये एक, दो, तीन और चार फंदे सीधे। अब स्टार्टिंग के ये तीन फंदे छोड़ेंगे। यहाँ से यहाँ तक जितना design डाला है इसी design को पूरी सिलाई में हमने बार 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 रिपीट करते जाना है। सिलाई पर दो बार धागा लपेटते हुए दो फंदों को बनाएंगे, चार फंदे सीधे। फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। देखिए यहाँ पर ये एक, ये दो, दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बनाया, फिर से दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बना लेंगे फंदे को। अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब फिर से देखिए इस फंदे पर ऐसे दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बनाएंगे, फिर से इस फंदे पर दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बना लेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। लास्ट में देखिए यहाँ पर दो बार धागा लपेटेंगे सिलाई पर, ऐसे इसे सीधा बना लिया, फिर से दो बार धागा लपेटा सिलाई पर, इसे सीधा बना लिया। ये बच गए हमारे तीन फंदे, इन्हें सीधा ही बना लेंगे। दो पैटर्न के, एक हो गया फंदा एस स्टिच का। ऐसे करते हुए design की फर्स्ट रो हमने पूरी यहीं पर बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड रो उल्टी तरफ से बनानी है हमने।
ध्यान से देखिएगा, design बहुत इजी है, लेकिन एक बार आपको समझना पड़ेगा इस design को। तो पहले फंदे को उतार लेंगे। उतारने के बाद अब हमने यहाँ पर देखिए इन दो फंदों पर, ये इन दो फंदों पर दो बार धागा लपेटा था ना, ये दो फंदे हमने सीधे बनाए थे। इस तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे क्योंकि फंदों को ट्विस्ट करना है। आगे वाले दो फंदे हमने यहाँ पर लेफ्ट नीडल में ले लेने हैं, इसे आगे ले आएंगे। अब पहले इसे उल्टा बना लेंगे, फिर इन दो फंदों को, ठीक है। ये तीन फंदे हमने इस तरह से बना लिए। अब देखिए यहाँ पर सिलाई पर हमने दो बार धागा लपेटा हुआ है। अब इन दो फंदों को हमने यहाँ पर इस फंदे को यहाँ लेके आना है, तो आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे, निकाला, इस फंदे को देखिए यहाँ पर ले आए, इन दोनों को अंदर डाल लिया। अब ये तीनों फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। अब स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक जितना छह फंदों का design है, देखिए इन्हें छह फंदों को रिपीट करते हुए जाएंगे। तो कैसे करेंगे, फिर से ये पहले दो फंदे छोड़ेंगे, तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, निकाला। अब इन दो फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में ले लिया, इसे आगे ले आए। अब एक, दो, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब ये पहला फंदा छोड़ेंगे, क्योंकि इस पर देखिए दो बार धागा लपेटा हुआ है ना हमने, इसे छोड़ दिया। आगे के दो फंदों में इस तरह से सिलाई डालेंगे। डालने के बाद इसे निकाला फंदे को, इसे यहाँ ले आए और इन दो फंदों को यहाँ ले लिया और तीनों फंदों को उल्टा बना लेना है। एक, दो, तीन। फिर से देखिए आगे से सिलाई डालेंगे, तीसरे फंदे में इन दोनों को निकाला, यहाँ पीछे ले आए, इसे आगे ले आए। अब पहले तो इसे उल्टा बना लेंगे, फिर इन दोनों फंदों को। अब फिर से इस फंदे को यहाँ इन दोनों को लेके आना है आगे, तो दोनों फंदों में सिलाई डाल ली, निकाला, इसे यहाँ इन दोनों को आगे ले आए। तो देखिए पहले दो फंदे उल्टे, अब ये लूप वाला फंदा भी उल्टा बनाएंगे। इसी तरह से आपने design को बनाते जाना है। अब इसे यहाँ ले आए, ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे। अब इस फंदे को छोड़ेंगे, इन दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे, ऐसे निकाला, इसे यहाँ और इसे यहाँ ले आए। अब ये तीनों फंदे उल्टे और ये एस स्टिच का फंदा भी उल्टा। ऐसे करते हुए design की सेकंड रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब थर्ड रो बनानी है हमने सीधी तरफ से। देखिए इस तरह से ये design बनेगा हमारा। अब थर्ड थर्ड रो सीधी तरफ से पूरी सीधी आएगी। पहले फंदे को हमने उतार देना है। उतारने के बाद ये पूरी रो हमने इस तरह से सीधी सीधी बना लेनी है।
थर्ड रो पूरी सीधी बनाने के बाद अब आगे फोर्थ रो उल्टी तरफ से चौथी सिलाई डिजाइन की। पहले फंदे को हमने उतार लिया, उतारने के बाद अब देखिए इस फंद, ये वाला फंदा है ना हमारा लूप वाला फंदा ये है। अब इस फंदे पर हमने दो बार धागा लपेटना है उल्टी तरफ से, ये एक, ये दो, दो बार धागा लपेटते हुए इसे उल्टा बना लेंगे, छोड़ दिया। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब इन दो फंदों पर दो बार धागा लपेटेंगे, ऐसे लपेटा, निकाला, फिर से दो बार धागा लपेटा, ऐसे बना लिया। अब देखिए क्या करना है, स्टार्टिंग के ये दो फंदे छोड़ देंगे। अब यहाँ से यहाँ तक जितना design है इसी design को पूरी सिलाई में रिपीट करना है। चार फंदे उल्टे, दो बार धागा लपेटते हुए फंदे बनाएंगे। फिर से ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब दो बार धागा लपेटेंगे, एक और ये दो, फिर से एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। फिर से देखिए ये लूप वाले फंदे हैं, यहाँ पर हम दो बार धागा लपेट रहे हैं, ये एक, दो, फिर से एक, दो, फिर से ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। अब जैसे स्टार्टिंग में हमने एक फंदे पर दो बार धागा लपेटा था, लास्ट में भी हमने इस फंदे पर दो बार धागा लपेटना है और इसे उल्टा बना लेना है इस तरह से, ठीक है। इस तरह से करते हुए फोर्थ रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो फाइव बनानी है हमने सीधी तरफ से design की पांचवी सिलाई। तो देखिए पांचवी सिलाई में हमने क्या करना है, पहले फंदे को उतारना है। अभी इसे दो बार धागा लपेटा था ना, तो इन दो फंदों के साथ इसे ट्विस्ट करना है, पीछे से सिलाई डालनी है दो फंदों में, निकाला, इस लूप वाले फंदे को आगे ले आए, इन दोनों को यहाँ पर। अब ये एक, ये दो, ये तीन फंदे सीधे इस तरह से। अब फिर से देखिए इस फंदे में सिलाई डालेंगे, निकाला, इन्हें यहाँ, इसे यहाँ ले आए, पहले इसे सीधा बनाया, फिर इन दो फंदों को। तो ये छह फंदों को ही हमने बार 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 रिपीट करते हुए जाना है, ठीक है। देखिए फिर से कैसे करना है, इस फंदे को छोड़ेंगे, लूप वाले फंदे को इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालनी है आपने, निकाला, इस लूप वाले फंदे को अंदर, इन दोनों को यहाँ ले आए। तो इन तीनों फंदों को पहले सीधा बना लेना है, एक, दो, तीन, ठीक है। अब इन दो फंदों को छोड़ेंगे, इस फंदे में सिलाई डाल लेंगे, आगे से निकाला, अब इसे एक, दो, इसे ले लिया, इसे आगे डाल लिया। पहले इसे सीधा बनाएंगे, फिर इन दो फंदों को सेम ऐसे ही डिजाइन को बनाते जाएंगे। इस तरह से लेंगे, वापस यहाँ पर आ जाएंगे, आगे ले लेंगे, तीनों फंदों को सीधा बना लेंगे। जैसे पहले हमने डब्बी खोली थी ना, देखिए ये यहाँ से डब्बी ऐसे खुली थी, यहाँ से बंद हो गई हमारी, ठीक है। अब फिर से देखिए यहाँ पर सिलाई डालेंगे, ये भी दो फंदे सीधे। अब पीछे से फिर से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में निकाला, इसे यहाँ, इन दोनों फंदों को यहाँ ले आए और तीनों को सीधा बना देंगे। अब फिर से देखिए इस फंदे में सिलाई डालेंगे, निकाला, यहाँ और यहाँ, ये वाले दो फंदे यहाँ, ये लास्ट का फंदा सीधा। ऐसे करते हुए देखिए पांचवी सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सिक्स, छठी सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ से, जो पूरी हमारी उल्टी आएगी। आप एक बात का ध्यान दोगे तो जब भी हम फंदों को ट्विस्ट करते हैं तो उसके बाद एक रो मैं सिंपल निकाल रही हूँ। पहले सीधी तरफ से पूरी सीधी निकाली थी, फिर उल्टी तरफ से पूरी उल्टी निकालेंगे। एक बार सीधी तरफ से सिलाई में हमने धागा लपेटा है, एक बार उल्टी तरफ से लपेटा है। आपने इन्हीं छह सिलाइयों को ही बार-बार रिपीट करते जाना है। बहुत इजी design है, बड़े आराम से आप इसे बना लोगे, बहुत ही प्यारा। बस इस बात का ध्यान रखना है, जैसे jacket में या किसी भी प्रोजेक्ट में आपकी 400 ग्राम wool लगती है तो आपने 500 ग्राम लेके आनी है, 100 ग्राम wool एक्स्ट्रा लेके आनी है, क्योंकि सिलाई पर जैसे दो बार धागा लपेटते हैं तो wool थोड़ी सी ज़्यादा लग जाएगी इसमें, इसीलिए देखिए इस तरह से। अब फिर से कैसे करना है आपने इसे रो वन से रिपीट करना है। रो वन जैसे मैंने आपको बताया था, देखिए कैसे किया था हमने, यहाँ पर पहले फंदे को उतारा था, ये दो फंदे सीधे बनाए थे। दो फंदे सीधे बनाने के बाद इन दो फंदों पर देखिए हमने धागा लपेटा था, फिर ये एक दो तीन चार फंदे सीधे। सेम इसी design को आपने पूरी सिलाई में बार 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 रिपीट करते हुए जाना है। बहुत ही सुंदर friends, बहुत प्यारा design लग रहा है। मैं भी किसी ना किसी प्रोजेक्ट में इसे ज़रूर डालूंगी। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को Like और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.